यहां पर हमें sum of first 22 terms निकालने हैं, यानि s 22 निकालना है, d के value और 22nd term गिवन है 149, यानि मुझे d के value 7, a 22 के value 149 गिवन है, अब देखो s 22 निकालने के लिए, अगर मैं हमला यूज करो, n by 2, a plus last term, तो यहां पर last term होगी a 22, तो मुझे last term की value तो पता है, और s 22 है, यानि n की value 22 है, यह पता है, पर मुझे first term नहीं पता है, यहां पर first term कैसे निकलेगी, first term के लिए हम यहां पर a n के formula में, a plus n minus 1 into d, यहां पर n की value 22, a n हो जाएगा मेरा, यह a 22, 149, और d की value 7 put करता हूँ, तो यहां से मेरा a आ जाएगा, a आ जाएगा फिर इस वले formula में put करेंगे और answer आ जाएगा, चीक हैं, कर लेते हैं, 22nd term यह given है, common difference यह, a n की formula values put करता हूँ, solve करूँगा, तो a मेरा आता है 2, यह a की value के लिए, अब मैं sn वाले formula में, n by 2 a plus l, यहां पर last term मेरी 149 है, n की value 22 है, a की value 2 put करता हूँ, तो इसको solve करें अगर हम, तो यह आता है 1661, तो मेरा sum यह आगा,